अज मैं बनाने जा रही हूं हरी धनिया के पत्ते और पुदीने के पत्ते की चट्मी, तो चलिए इसे बनाते हैं, यहां मैंने एक जार में एक मीडियम साइज के प्यास को चॉप करके डाल दिया है, इसके बाद मैं इसमें एक इंच अद्रक और पांच से साथ लसन की कलिया मैंने यहां तीन से चार हरी मिर्चियों को तोड़ के डाला है, आप अपने अनुसार इसे कम्या जादा कर सकते हैं, इसके बाद मैं इसमें आदा कप फ्रेश पुदीना और एक कप फ्रेश धनिये के पत्ते डाल दूँगी अब मैं इसमें half teaspoon काला नमक डाल दूँगी, आप भी काला नमक का इस्तेमाल जरूर करें, इससे चटनी की टेस्ट काफी बढ़ जाती है मैं इसमें भुनी कुटीवी जीरा डाल दूँगी, मैंने एक चमच जीरा को dry roast करके उसे इमाम दस्ते में कूट लिया था इसके बाद मैं इसमें एक टीजपून जीरा डाल दूँगी, और अंत में मैं इसमें एक टीजपून नमक डाल दूँगी, आप अपने हिसाब से इसमें नमक डाल ले यहां मैंने इसमें हाफ कब दही डाली है, आप चाहे तो दही की जगा नीबु का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मुझे चटनी थोड़ी पतली चाहिए, इसलिए मैं इसमें दो से तीन चमच पानी डाल दूँगी, और इसे पीस लूँगी देखिए मेरे परफेक्ट पुदीने वा धनिया की चटनी तयार है, आप इसे समोसे, ब्रेट पकोड़े, कचोड़ी किसी के साथ भी खाएं, यह सब के टेस्ट को काफी बढ़ा देती है इसके साथ यह आप इसे आलू पराठे, प्यास पराठे, मूली केप पराठे, इन सब के साथ भी इसे ले सकते हैं आईए मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ आप इस चटनी को ज़रूर ट्राइ करें और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखके बताएं कि यह चटनी आपको कैसी लगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें